Hello friends, welcome to my channel lawbites 906। आज की इस वीडियो में हम कंपनी लॉ का एक केस लॉ डिस्कस करेंगे, Bell House Limited versus City Wall Properties Limited 1966 का ये केस है। इस केस में प्लेंटिफ जो है बेल हाउस लिमिटेड है और डिफेंडेंट जो है सिटी वॉल प्रॉपर्टीज है। तो बेल हाउस लिमिटेड कंपनी ऐसी कंपनी थी जो क्या करती थी, खाली पड़ी ज़मीनें खरीदती थी और उसके ऊपर बिल्डिंग्स बना करके उनको बेचती थी। फिर जैसे आज मॉडर्न सोसाइटीज़ हैं जिसमें फ्लैट बिकते हैं, उसी तरीके का कुछ इनका बिजनेस होता था। तो अब इन्होंने खाली पड़ी ज़मीन जो है सस्ते दाम पे ख़रीद लेती थी और जो फाइनेंसर्स के पास फिर अप्रोच करती थी, फाइनेंसर्स को ये ज़मीन जो है वो मोर्टगेज करती थी और उस मोर्टगेज से जो पैसा उठाती थी उसकी मदद से ये बिल्डिंग बनाते थे। और जब कोई भी एक्स वाई जेड पर्सन आ करके इनका फ्लैट या घर जो है वो ख़रीदेगा तो उस पैसे को फिर ये फाइनेंसर्स को चुका देती थी जो मोर्टगेज करके ये लिया था इन्होंने। तो इस तरीके से इनका मोडस ऑपरेंडी चलता था। अब एक बार होता क्या है, जो बेल हाउस कंपनी लिमिटेड है इसको कुछ फाइनेंसर्स फाइनेंसर्स जो है स्विच पार्टीज कुछ थी वो अप्रोच करती हैं कि हम आपको पैसा दे देंगे और आप कोई भी अपने प्रोजेक्ट में लगाइए, क्योंकि उनको भी बेनिफिट है ना, फाइनेंसर्स को इंटरेस्ट पे करेंगे ये, तो इसलिए वो फाइनेंसर्स ने इनको अप्रोच किया। अब इनके मार्केट में अच्छे खासे लिंक थे बेल हाउस कंपनी के, तो इनको फाइनेंसर अप्रोच करते रहते थे। उसी मीटिंग के दौरान जो बेल हाउस कंपनी के चेयरमैन डायरेक्टर थे उनकी मुलाकात होती है सिटी वॉल के फाइनेंस मैनेजर और सोलिसिटर से। तो सिटी वॉल के जो फाइनेंस मैनेजर और सोलिसिटर थे वो बेल हाउस को बोलते हैं कि उनको एक मिलियन यूरोज की ज़रूरत है। अब उनके पास तो इतना पैसा पैसा था नहीं, लेकिन उनके पास ये सोर्सेज ज़रूर थे। उन्होंने ऐसी मार्केट में नेटवर्क तो बना ही लिया था कि वो अलग अलग फाइनेंसर्स को जानते थे जहाँ से वो पैसा उठा सकते थे। तो बहुत सारी जगह पे उन्होंने अप्रोच किया और बाद में एक ट्रस्ट थी, नेस्ले पेंशन ट्रस्ट लिमिटेड, इस ट्रस्ट से मोर्टगेज करके पैसा इनको दिलवा दिया। और इसके बदले में बेल हाउस कंपनी जो है वो सिटी वाल कंपनी प्रॉपर्टी से अपना कमीशन मांगती है ट्वेंटी थाउजेंड यूरो। कमीशन किस लिए मांगती है कि हमने आपको जो सोर्स है वो बताया है। जिस तरीके से हम यहाँ पे फ्लैट ढूंढते हैं तो एक ब्रोकरेज अमाउंट देनी होती है किसी ब्रोकर को। अब ब्रोकर को ने भी तो अपनी चीज़ें इन्वेस्ट की है ना, अपना टाइम इन्वेस्ट किया है, लोगों के साथ लिंक बनाया है, उस उसको ये जानकारी रहती है कि कहाँ पे कौन सी जगह खाली है, कहाँ से, तो उसके पास उस चीज़ की वैल्यू होती है और उसी वैल्यू को वो सेल आउट करता है और उसके लिए वो ब्रोकरेज चार्ज करता है। इसीलिए इन्होंने भी ये ब्रोकरेज अमाउंट चार्ज की। लेकिन जो सिटी वॉल प्रॉपर्टी लिमिटेड है वो इस पैसे को देने से मना कर देती है, जिसके रिगार्डिंग जो है ये केस लॉ फाइल किया गया है। क्योंकि ये अपील में केस आया है और इसमें भी plaintiff Bell House company limited ही अपीलेंट भी वही है जो प्लेंटिफ था, तो इसका मतलब ये है कि वो ट्रायल कोर्ट में इस केस को हार गए थे। डिफेंस क्या लिया था सिटी वॉल ने? पहले तो उन्होंने ये डिफेंस लिया कि हमारा ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं था, लेकिन बाद में ऐसे कुछ लेटर्स मिलते हैं जो कि लेटर्स एक्सचेंज हो रखे थे so City Wall Property Limited company और बेल हाउस कंपनी के बीच में, जिसमें साफ साफ क्लियर तौर पर लिखा हुआ था इस तरीके के कॉन्ट्रैक्ट के बारे में। और फिर दूसरे और भी लेटर मिलते हैं जहाँ पे जो नेशनल पेंशन ट्रस्ट है इसके साथ में भी लेटर के एक्सचेंज हो रखे थे। तो ये तो बिल्कुल जाहिर हो जाती है बात कि ऐसा कुछ कॉन्ट्रैक्ट हुआ था और ये जो ब्रोकरेज अमाउंट है ये पे करनी थी। बाद में जो डिफेंडेंट है वो क्या डिफेंस लेने की कोशिश करता है कि ये जो पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट है, ये कॉन्ट्रैक्ट ही अल्ट्रावायर है। अल्ट्रावायर क्यों है? बियॉन्ड द अल्ट्रावायर मतलब beyond the capacity of the company. ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट में एंगेज हो ही नहीं सकती बेल हाउस लिमिटेड कंपनी। क्यों? क्योंकि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है बेल हाउस कंपनी लिमिटेड का, वो इनको इस चीज़ के लिए अलाउ ही नहीं करता है। और ट्रायल कोर्ट ने इनकी बात को मान भी लिया और इस कॉन्ट्रैक्ट को अल्ट्रावायर डिक्लेयर कर दिया। ये कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के कुछ क्लोजेज हैं, आप इसको एक बार पढ़ लेना सिर्फ ताकि आपको केस अच्छे से समझ में आ जाए। इसको लिखने की कहीं भी जरूरत नहीं, ना तो क्वेश्चन में फैक्ट लिखने होते हैं, ना ही ये लिखने की जरूरत है। सिर्फ और सिर्फ दो लाइन का रेशो लिखना है आपको क्वेश्चन में। एक बार जस्ट इसका थोड़ा सा रीड आउट कर लेना। इसमें जो हाईलाइटेड पोर्शन है वही इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में मैं बता देता हूँ। ऊपर थोड़ा सा यह है कि वो कंस्ट्रक्शन बिजनेस में एंगेज हो सकती है और भी अलग अलग तरीके के कंस्ट्रक्शन, एक तरीके से जैसे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं ना, सेम वही इनका बिजनेस था। रोड बना दिए, घर बना दिया, इस तरीके के काम करते थे ये लोग। तो इसी की क्लोज थ्री की सब क्लोज सी के अंदर लिखा है to carry on any other trade और business whatsoever which can in the opinion of the boards of director be advantageously carried on in connection with any ancillary to any of the above mention business. जो भी ऊपर वाले जो ये बिजनेस के ऑब्जेक्ट क्लोज के अंदर लिखे हुए हैं कि ऐसा ऐसा ट्रेड वो कर सकती हैं, ऐसा ऐसा काम कर सकती हैं, उसी के साथ कोई भी एंसिलरी सहायक कोई भी वर्क है और कोई भी ऐसा काम जो कि उसके कनेक्शन में है, वो सारे ट्रेड में भी ये कंपनी एंगेज हो सकती है। और इसी की सब क्लोज यू जो है उसके अंदर लिखा है to do all such others things as are incidental और conducive to the above object और एनी ऑफ देम। मतलब कोई भी ऐसा काम जो ऊपर वाले काम को करते वक्त इंसिडेंटल है, ऐसा काम मतलब जिसके किए बिना ऊपर वाला काम हो ही नहीं सकता है, ये सारे काम इसके अंदर आ जाएंगे इंसिडेंटल और कंड्यूसिव। या तो इंसिडेंटल हो या फिर उनको लगे कि हाँ ये कर लेना चाहिए, कंपनी के लिए बेनिफिशियल होगा। जब ये केस अपील में जाता है तो सिटी वाल प्रॉपर्टी ये भी डिफेंस लेती है कि जो उनका मिस्टर स्किग्स जो सॉलिसिटर और फाइनेंस मैनेजर थे उनके और जो मिस्टर बेल हैं इनके बीच में ये पर्सनल एग्रीमेंट हुआ था और ये एग्रीमेंट कंपनी के द्वारा नहीं किया गया था, क्योंकि वो ये क्वेश्चन रेज करते हैं कि क्या वो एक डायरेक्टर थे भी या नहीं थे, और ये इन्होंने पर्सनल कैपेसिटी में ये कॉन्ट्रैक्ट किया है। अब इसके रिगार्डिंग ये फैक्ट्स पे थोड़ा सा ध्यान देना जरूरी है कि जो चेयरमैन थे मिस्टर बेल, इनके साथ में और भी डायरेक्टर्स थे, जो इनकी वाइफ है वो भी डायरेक्टर थी और जो इनका भाई है वो भी डायरेक्टर था, लेकिन इनके भाई ने बाद में कंपनी को छोड़ दिया था और कंपनी ने एक रिजोल्यूशन पास करके 1955 में मिस्टर बेल को कंप्लीट अथॉरिटी दे दिया था एडमिनिस्ट्रेशन का कंपनी के रिगार्डिंग। तो वो एक चेयरमैन भी थे और डायरेक्टर भी थे इस कंपनी के। और इस बात को कैसे झुटलाया गया कि इनका ये पर्सनल एग्रीमेंट हुआ था, क्योंकि जो वो लेटर्स भेजे गए थे इस ट्रस्ट को, national national Nestle pension trust limited और जो सिटी वॉल प्रॉपर्टीज़ के चेयरमैन को जो लेटर्स भेजे गए थे, वो इन्होंने कंपनी के नोटपैड और उनके ही जो चेयरमैन की अथॉरिटी होता है उसके अंडर वो लेटर लिख करके भेजे गए थे।
तो जो प्राइम लीगल इशू अराइज होता है अपील कोर्ट के सामने वो ये होता है कि क्या ये जो कॉन्ट्रैक्ट है वो अल्ट्रा वायर है या नहीं है, क्या वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से बाहर की बात है या फिर वो इंट्रा वायर है, मतलब उसकी कैपेसिटीज़ के अंदर आता है। तो कोर्ट क्या ऑब्जर्वेशन देती है इसमें कि it is apparent that in order to finance and the transaction mentioned, जो ट्रांजैक्शंस हुई थी उनको फाइनेंस करने के लिए मिस्टर बेल और जो उसकी कंपनी है उनको ये नॉलेज होना चाहिए, needed to have knowledge of individuals और entities willing to provide finance. मतलब उनको ये, उन्होंने एक नेटवर्क अपना बनाया है, ये एक नॉलेज उन्होंने गेन किया है कि मेरे को कहाँ कहाँ से पैसे, कौन कौन है इन्वेस्टर जहाँ से मेरे को पैसे मिल सकते हैं। तो this knowledge was considered valuable, ये जो नॉलेज है वो वैल्यूएबल है। सपोज करो आप यहाँ पे आए दिल्ली में और आपको एक रूम लेना था तो एक ब्रोकरेज के पास गए, आपने रूम ले लिया, पहले एग्रीमेंट हो गया आप लोगों के बीच में कि इतनी अमाउंट मैं एज ए ब्रोकरेज आपको दूंगा, और बाद में आप देने से मना कर देते हो। तो ब्रोकरेज जो चार्ज कर रहा है उसके पास क्या ऐसी वैल्यूएबल चीज़ थी जिसके रिगार्डिंग वो आपको पैसे देने थे, क्योंकि उसने ये नॉलेज यहाँ पे गेन किया कि कहाँ पे किसका रूम खाली है, किसके रूम में क्या चीज़ें हैं, आपको ला करके दिखा रहा है, वो हर चीज़ सारी चीज़ें अरेंज कर रहा है। तो वो एक वैल्यू है उसके लिए, वो नॉलेज जो है वो वैल्यूएबल एसेट है उसके, उस पर्सन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो इस केस में जो मिस्टर बेल हैं उनके लिए ये नॉलेज कि नेशनल, नेस्ले पेंशन ट्रस्ट जो है वो पैसा फाइनेंस कर सकती है, ये एक वैल्यूएबल नॉलेज थी। और कोर्ट ने आगे ये भी कहा कि जो ऊपर ये जो इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो एडवांटेजियस था किसके लिए, कंपनी के लिए, कि उनके पास तो कोई ऐसा प्रोजेक्ट था नहीं जिस प्रोजेक्ट के लिए वो फाइनेंस को गैदर करे और उस पैसे को वो लगाएं। तो उन्होंने वो पैसा खुद ना लेने की बजाय किनको दे दिया, सिटी वॉल प्रॉपर्टी लिमिटेड को दे दिया। तो एक तरीके से ये जो बिजनेस है वो कोई नई अलग से बिजनेस नहीं है, वो उसी के रिगार्डिंग है, उसी से कनेक्टेड बिजनेस है। तो इसमें कोर्ट ये व्यू लेता है। So this piece of business arises in connection with general business of the company and as ancillary to the general business of the company, which appears to as described in the subclause A and subclause B and subclause C of the clause 3 of memorandum of association. और कोर्ट ने ये भी कहा, the doctrine that any act not authorized by the memorandum of association is ultra vires is to be applied reasonably. ये जो डॉक्ट्रिन है ना कि कोई भी ऐसा काम है जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से बाहर है वो अल्ट्रा वायर हो जाएगा, इसको रीजनेबली हमें लगाना होगा। ऐसा नहीं कि हर एक केस जो है वो अल्ट्रा वायर ही होगा, अगर वो एक्सप्रेसली मेंशनड नहीं है उस ऑब्जेक्ट क्लोज के अंदर तो वो सारे काम अल्ट्रा वायर हो जाएंगे। हमें ये भी देखना होगा कि इम्प्लाइडली वो क्लोज क्या कहना चाहती है, और, और anything fairly incidental to the company's object as defined is not unless expressly prohibited. कोई ऐसी चीज़ जो एक्सप्रेसली प्रोहिबिटेड है उसकी बजाय अगर कोई चीज़ इम्प्लाइडली वो ऑब्जेक्ट जो है क्लोज किसी काम को अलाउ करती है तो वो इंट्रावायर होगा, अल्ट्रावायर नहीं होगा। सपोज करो कि आपने एक कंपनी बनाई स्टेशनरी की और उसकी ऑब्जेक्ट क्लोज में लिखा कि ये कंपनी जो है वो पेपर बनाएगी, उसकी नोटबुक्स बनाएगी और पेंसिल पेन ये सब जो भी स्टेशनरी का मटेरियल है वो सब के सब वो बेच सकती है। तो उसी के रिगार्डिंग अगर कोई ऐसा इंसिडेंटल चीज़ होती है तो वो कंपनी को अलाउ किया जाएगा, वो इंट्रावायर होगा ना कि अल्ट्रावायर होगा। और अगर वो ऑल टुगेदर एक नया बिजनेस शुरू कर ले, वो कोई कंस्ट्रक्शन वर्क में चला जाए, तो स्टेशनरी और कंस्ट्रक्शन वर्क तो बहुत अलग चीज़ हो जाएंगी अपने आप में, तो ये इंसिडेंटल नहीं होंगी। लेकिन कोई भी ऐसी चीज़ जो उसके कनेक्शन में है तो वो काम कर सकती है कंपनी, वो इंट्रावायर होगा, अल्ट्रावायर नहीं होगा। So the transaction was justified and was within the powers of the plaintiff company under the terms of clause 3C, जो क्लोज 3C है वो। The position is also assisted by the terms of sub clause Q and U. No doubt that the transaction with the defendant was within the powers of company and was not ultra vires. And court further ruled that the clause empowered the company to engage in any business that the director genuinely believe. अगर उनका बोनाफाइड इंटेंशन है कि ये जेनुइनली उनकी बिलीव है कि ये चीज़ इंसिडेंटल है, और क्लोजेज में भी ऐसा हिंट मिलता है कि ऐसा कोई भी काम डायरेक्टर्स कर सकते हैं जो कि एंसिलरी है उसकी मेन जो ऑब्जेक्ट क्लोज है उसके रिगार्डिंग, तो वो इंट्रावायर होगा, एक्स्ट्रा वायर नहीं होगा या अल्ट्रा वायर नहीं होगा। As the director honestly believe that the transaction was advantageous as an adjunct adjunct to the company's main clause, it was deemed lawful and the defendant company was held liable. और डिफेंडेंट कंपनी को वो अमाउंट जो है 20,000 पे करनी होगी। कोर्ट ने ये रूल आउट किया इसमें। आई होप आपको ये केस लॉ जरूर समझ में आया होगा। इसके फैक्ट अगर आप केस मैट से पढ़ोगे तो बहुत डिफिकल्ट लगेंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने चीज़ों को अरेंज किया है और सिंप्लीफाई करने की कोशिश की है। I hope you will appreciate my effort by subscribing to my channel. Also, you can download this PDF on my Telegram channel, lawbites_906. You can search my Telegram channel. Also, I will provide the link in the description box. Thank you so much.